Hello everyone, welcome to GATE Academy. और आज मैं आपके सामने एपिसोड नंबर टू लेकर आ रहा हूँ रैंक इंप्रूवमेंट सीरीज़ का। तो इस एपिसोड का टॉपिक है कि आपको कितनी Test series ऑप्ट करनी चाहिए अगर आप GATE 2022 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। तो Test series आपको कितनी ऑप्ट करनी है, एक, दो या तीन या उससे ज़्यादा। तो फिर जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ वो ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि ये जो टाइम है वो बहुत ही क्रूशियल टाइम है आप सभी का, क्योंकि आप सभी लोग इतनी मेहनत से लगे हुए हैं और डेफिनेटली ये जो टाइम में आप मेहनत करेंगे ये आपके रिजल्ट में भी रिफ्लेक्ट होगा। लेकिन यहाँ पर एक कन्फ्यूज़न होता है ज़्यादातर GATE एस्पिरेंट्स के दिमाग में। अगर वो दिल से एकदम तैयारी करते हैं और उनको लगता है कि इस बार मेरे को बहुत ही बेहतरीन रैंक निकालनी है, तो उनके दिमाग में ना एक कन्फ्यूज़न रहता है कि सर मैं Test series कितनी ऑप्ट करूँ। तो कुछ लोग प्रीवियस टॉपर्स का इंटरव्यू देख लेते हैं और अगर किसी टॉपर ने दो Test series ली है तो उनके दिमाग में आ जाता है मैं दो ही लूँगा। कोई तीन लेता है तो वो बोल देते हैं सर मेरे को तीन लेनी है। और कुछ लोग अपने सीनियर्स से बात करते हैं या टीचर्स से बात करते हैं तो उनसे भी बात करने पे पता चलता है कि सर मेरे टीचर या मेरे सीनियर दो Test series बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि दो Test series ले लीजिए। कोई बोलता है कि सर एक तीन ले लीजिए, कि तीन Test series ठीक रहेंगी। कोई कहेगा यहाँ की Test series ले लीजिए, कोई बोलेगा वहाँ की Test series ले लीजिए। ठीक है, तरह तरह के विचार आपके दिमाग में आते रहेंगे। तो आप दो Test series लें या तीन लें या एक लें, इससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपकी तैयारी नहीं होगी तो आप पांच Test series भी ले लें तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि आपकी प्रिपरेशन जो चल रही है वो कैसी चल रही है। क्या आपकी प्रिपरेशन उस मोड पर पहुंच चुकी है जहां आप ये बोल पाएं कि मेरा सिलेबस एंड हो चुका है, जितना मेरे को पढ़ना था GATE 2022 के लिए मैं पढ़ चुका हूं, अब मैं यहां से Test series देना चालू करूंगा। तो पहले तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा। तो जैसे अगर कोई ड्रॉपर है तो वो तो डिसाइड कर सकता है कि हाँ मैं जो है आज या कल में या फिर 10 दिन बाद या फिर मिड ऑफ नवंबर में मैं सिलेबस ख़त्म कर दूंगा, उसके बाद मेरे पास टाइम बचेगा लगभग टू एंड हाफ मंथ का। तो टू एंड हाफ मंथ का टाइम बचेगा तो मैं उसको मैनेज करूंगा Test series देने में। लेकिन अगर कोई पहली बार तैयारी कर रहा है तो शायद वो पूरा नवंबर भी निकाल सकता है और पूरा दिसंबर भी निकाल सकता है सिलेबस ख़त्म करने में। तो इसलिए ये क्वेश्चन ना आपको खुद से पूछना चाहिए, आप किसी दूसरे को ना देखें, क्योंकि जिस किसी को भी आप देखेंगे वो अपने अकॉर्डिंग डिसाइड करा होगा, ना कि आपके अकॉर्डिंग। तो आपको ये चीज़ देखनी है कि आप इन सब चीज़ों में ना पड़ें कि आपको दो Test series लेनी है या तीन। आप पहले खुद से डिसाइड करें कि आप मैनेज कर पाएंगे दो Test series को, या आप मैनेज कर पाएंगे तीन Test series को, या फिर आप एक को ही मैनेज कर पाएंगे।
तो अगर मेरा सिलेबस नवंबर या दिसंबर तक जाएगा तो मैं तो एक ही Test series दे पाऊँगा ना, मैं एक ही Test series को ऑप्ट कर पाऊँगा, क्योंकि अगर मैं जनवरी में स्टार्ट करूँगा मॉक देना तो अगर कोई Test series मेरे को दस मॉक ऑफर करेगी तो मैं एटलीस्ट ट्वेंटी डेज तो लगाऊँगा ना उसमें, तो ट्वेंटी डेज मॉक में ही चले जाएँगे मेरे, तो मेरे पास दिन बचेंगे ही नहीं जिसमें मैं कोई दूसरा Test series भी ले पाऊँ या उनके मॉक अटेम्प्ट कर पाऊँ। तो ये सब डिसीजन ना आपके साइड होना चाहिए कि ये ना आपको स्मार्टली यहाँ पर हैंडल करना आना चाहिए। सिर्फ आप पढ़ते रहेंगे और प्लानिंग नहीं करेंगे तो फिर आप अच्छी रैंक निकाल पाएँ इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन प्लानिंग भी बहुत ज़रूरी है। तो अगर आपको टॉप रैंक निकालनी है तो प्री कैलकुलेशन भी आप करते चलिए कि आप कब तक सिलेबस ख़त्म कर रहे हैं और उसके बाद जो टाइम बच रहा है उसमें टेस्ट ऑप्ट कर पाएँगे या नहीं, क्योंकि आपको रिवीजन भी करना है, आपको ना रिवीजन भी करना है। तो इन सब चक्करों में आप ना पड़ें कि आप दो Test series ले रहे हैं, तीन ले रहे हैं या चार ले रहे हैं। आप लेने को तो पाँच ले सकते हैं, लेकिन आप उनका यूटिलाइजेशन कर पा रहे हैं प्रॉपर या नहीं, ये बड़ी बात है। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। तो मेरा सजेशन यही है आप सभी के लिए कि ये जो टाइम चल रहा है ये बहुत क्रूशियल टाइम है, इसको बर्बाद मत करिए, किसी बात में नहीं आइए, आप खुद से सवाल पूछिए और देखिए कि आप कितनी Test series ऑप्ट कर पा रहे हैं। अगर आपके पास टाइम बच रहा है कि आप दो कर पाएँगे तो डेफिनेटली आप दो के लिए जाइए। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप एक को ही कर पाएँगे तो आप एक में ही जाइए, आप ज़बरदस्ती दो में नहीं जाइए, क्योंकि उससे आपका ना जो माइंड का डाइवर्जन है वो भी होगा, आपके दिमाग में प्रेशर भी पड़ेगा। आप एक को ही कायदे से इस्तेमाल करें एकदम। अगर आप एक Test series ले रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि आपकी रैंक नहीं आएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपकी रैंक नहीं आएगी। मैं कई सारे ऐसे नाम गिना सकता हूं आपको जिस जिन लोगों ने शायद मॉक भी नहीं दिए हों, लेकिन फिर भी उनकी रैंक एक हज़ार के अंदर थी, है ना। तो ये चीज़ ना आपको देखनी है। लेकिन Test series देने से फ़ायदा ये होता है कि ना आपकी प्रोबेबिलिटी और अच्छी हो जाती है या बढ़ जाती है रैंक निकालने की, क्योंकि वहाँ से आपको अपने कॉन्सेप्ट को जो रिवाइज करने का एक मेथड है या रिवाइज का रिवाइज जल्दी हो जाते हैं, मतलब आप ये समझिए रिवाइज जल्दी हो जाते हैं, ठीक है, उसमें आपको अपना जो पोटेंशियल है उसको एनहेंस करने का भी मौका मिलता है। तो Test series ना कहीं ना कहीं एक सप्लीमेंट है आपके लिए। तो Test series देना जरूर है, पीछे नहीं हटना है Test series देने से, नहीं हटना है। लेकिन कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो इंतजार करते हैं हम कल देंगे परसों देंगे और टाइम निकाल देते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। आपने जो डिसाइड कर रखा है इस टाइम पर Test series देनी है तो आपको देनी है, चाहे उस टाइम पर उस सब्जेक्ट का आपका सिलेबस फिफ्टी परसेंट हो या सिक्सटी परसेंट हो, तो आप सिक्सटी परसेंट से ही लड़िए। आप ये मत सोचिए मैं एक दिन और देता हूँ, हंड्रेड परसेंट कर लेता हूँ फिर जाता हूँ, नहीं, आप सिक्सटी परसेंट से करिए और अपने लिमिट्स को ना पुश करिए। हो सकता है दो चार क्वेश्चन आप ज़्यादा ही बनाएँगे अगर आप अपने आप को चैलेंज करेंगे। तो बस मैं आपसे यही बोलूँगा कि इन चक्करों में आप ना पड़ें एक दो या तीन के, आप सिर्फ अपना पोटेंशियल चेक करें। अगर आप एक ले सकते हैं तो एक लीजिए, दो ले सकते हैं तो दो लीजिए, लेकिन इस टाइम को ना यूटिलाइज करिए।
तो जितना आप Test series में टाइम को यूटिलाइज करेंगे, जितना आप टाइम अपना पढ़ाई में देंगे, वो सारा का सारा रिफ्लेक्ट होगा कहाँ पर आपके रिजल्ट में, क्योंकि आपको इस बार GATE 2022 में ना बम्पर स्कोर करना है। ओके, तो best of luck from my side to all of you, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं। और मुझे लगता है ये जो एक कन्फ्यूज़न था आपके दिमाग में वो मैंने दूर करा और काफ़ी हद तक मैं कामयाब भी हुआ हूँ इसको दूर करने में। तो आप इस चीज़ को अपने प्रिपरेशन में इम्प्लीमेंट करिए और इम्प्लीमेंट करने के साथ-साथ आप इससे बेनिफिट भी लेंगे। ओके, तो यहाँ तक आपको समझ में आई होगी बात। तब तक के लिए bye bye from my side. मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में किसी और नए एक अच्छे टॉपिक के साथ। तो पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much.